चिकन का कीमा 3 lb 1.5 kg तू मीडियम साइज की आनियन्स लेके इसको फिर ग्राइंड कर लिया और ग्राइंड करने के बाद इसको मुसिलिन क्लॉथ या किसी स्ट्रेनर में रखके इसका पानी ड्रेन कर दिया है तो यह बिल्कुल ड्राइ हो चुकी है यह देखें इसमें बिल् केबल स्पून अध्रक लेसन का पेस्ट हाफ कप हरा धन्या बारीक कटा हुआ मैंने इस तरह की छोटी मिर्चे लिये हैं 12-15 अदत और उनको बहुत अच्छी तरह फाइंली चॉप कर लिया है वन केबल स्पून भुना कुटा साबुद धन्या वन टेबल स्पून भुना काल मिरच बा Panic, एब फील स्पून चाठ मसाला हाफ की स्पून गरम मसाला हाफ की स्पून पाला नमक One टी स्पून तिफीवी लाल मिरच टू टीश पून नमक नमक आप अपने हजबा जरूरत यूज कर सकने हैं अब ये हमारे पास मसाले हें जिनको के हम पीस लैंगे उसम वन टी स्पून साबुत काली मिरच, आठ से दस छोटी लाल मिरचे, हाफ टी स्पून कबाब चीनी, इसको पीपली या फिलपिल दराज कहा जाता है, आठ से दस ये ले लेंगे हम, और इन सारे मसालों को अच्छी तरह बारीक पीस लेंगे, तो इस से बहुत अच्छा सीख आपका मसाला तयार हो जाएगा. तो इस तरह मसाले पीस लें, आप तीमे को मेरिनेट करेंगे, जिंजर और गार्लिक पेस्ट, पुना, खुटा, धन्या, सब धन्या, यह जो हमने मसाले पीसे दे, यह बी डाल देंगे, पुना, कुटा, जीरा,lo a. मस् database, यह सारे मसाले भी यसमें जाएंगे गरम मसाला, काला नमाद, लाव मिर्चे और नमाद, पैसी हुई प्याज जिसके हमने पाने ड्रैन कर दिया है गटीवी हरी मिर्चे, कटा हुआ हरा धनिया, बस हम इन सारी चीज़ों को हमें मेक्स करना है, हुआ अच्की तरह हमें मेक्स करें है यह हमारा चिकन सीख केबाब का किलिमा मैरीनेट हो चुका है इसको कबर करके रख देंगे 2 घंटे के लिए वृ हो ठोस्के हैं और यह हमारा मीड हरा अच्छी तरह मैरीनेट हो चुका हैторовический को हम को लेते हैं और आपको सीख कबाब बनाने से पहले, पाणी चाहिए होता है क्या हम पाणी लगते जएंगे हाथ में और सीख कबाब बनाते जएंगे और आपको चाहिए होगी सीखें मेरे पास दोनों तरह की हैं जिसका कि भी आपके पास हों, वह यूज कर सकते हैं लेकिन यूजली सीख कबाब के लिए ये वाली स्क्यूर्स यूज की जाती है तो ये सीखने ले ले आप फिर थोड़ा सब पानी लगाएं हाथ में अपना हाथ बैट कर ले इसके बाद नीट लेके जितने बड़े और जितनी छोटे आपको सीख कबाब बनाने हैं वो बना दे इस तरह इसमें रोके अब इसको हम आई साइस सब ठाला दे जाएंगे पानी लगाएंगे तो ये लग चुके हैं और अब हम इसमें एक काम करेंगे जो बहुत हुपसरत लगता है उस पर हम मार्ट देंगे अपने उंग्लियों से दोनों इस तरह मार्ट दे लें इसी तरह हम बाकी के भी सीखों पर लगा लेंगे और हमने सीखों पर कबाब लगा लिए हैं तो अब हम बार्वी की करेंगे हम यहां कोईलों की बार्वी की यूज कर रहे हैं कोईलिक बहुत अच्छी तरह त्यार हो चुके हैं इस तरह सीखे लगते हैं सीख कबाब बनाने में ज्यादा देर नहीं लगती दस से पंदरा मिनिट में आपके सीख कबाब तयार हो जाएंगे इनको आएसा ऐसा घुमाते रहें ताकि इवनली सब तरफ से अच्छी तरह कुको जाएं और इस पर घी या फिर तेल ब्रश की मदश से लगा दें तो यह बहुत अच्छे तयार होंगे यह हमारे मदेदार चिकन सी कबाब तयार है